कोरोना महामारी के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान प्रदेश के कुछ युवा बेरोजगार हो गए थे और उन्हें घर चलाना भी मुश्किल हो रहा था। लेकिन कहते हैं कि यदि सोच सही हो और कुछ कर गुजरने की चाह हो तो सफलता कदम ज़रूर चूमती है। ऐसा ही एक उदाहरण पेश किया है कांगड़ा ज़िले के रिट गाँव के चार भाइयों ने। लॉकडाउन के दौरान नौकरी चले जाने के बाद इन्हें रोजी रोटी की चिंता भी सताने लगी थी। इन चारों भाइयों ने इस मुश्किल की घड़ी में हिम्मत नहीं हारी और खुद आत्मनिर्भर होकर अपने लिए रोज़गार की राह सशक्त की। चारों भाइयों ने कड़ी मेहनत से सड़क के किनारे एक बाँस का कैफ़े बनाया और आज इस कैफ़े में चाय, परांठा और अन्य खाने की वस्तुएँ लोगों को परोस रहे हैं। इनमें आशीष, सुभाष और रजनीश कुमार का कहना है कि इस काम के ज़रिए वे हर रोज अच्छी आमदनी अर्जित कर रहे हैं।
जैसे ही ये कोरोना आया, लॉकडाउन हुआ तो हालात हमारे ख़राब होते गए और धीरे धीरे ऐसा टाइम आया कि हमें खाने पीने का भी बहुत मुश्किल होने लगी। तो यहीं घर के पास एक जगह है, वहाँ पर हम शाम को घूमने जाते थे। तो वहाँ पर ऐसी थोड़ी सी जगह थी रोड के बहुत बाहर, वहाँ पे हमने एक छोटा सा कैफ़े खोलने की सोची। तो हमने ऐसे अपने बाँस वगैरह काटे और वहाँ पे एक छोटा सा टेंट लगा दिया और हमने वो कैफ़े खोल दिया।
चाउमीन बनाते हैं, थोड़ा बहुत मुझे आता है बनाने। इस हिसाब से हमने सोचा हम बना सकते हैं, कुछ कर सकते हैं अपने लिए। नहीं तो ऐसे ही रोज़ बेरोज़गार थे हम इतने महीनों से तो सोचा कि हम खुद का खोलें कुछ तो इसलिए खोल दिया हमने। हम इसे बढ़ाएँगे, थोड़ा बहुत आगे बढ़ाएँगे और अच्छा चलेगा तो हम खोलेंगे भविष्य में भी।
तो सारे घूमने आते थे हम यहाँ पे। तो यहाँ पे बैठते थे हमने ऐसे सोचा थोड़ा सा मोदी जी की खबरें में देखते थे तो उसमें बताते थे ना कि ये खुद पर आत्मनिर्भर रहो। तो हमने भी ऐसे सोचा कि कुछ करते हैं। यहाँ पे मतलब ऐसे है जगह थोड़ी सी तो इस हमने इस बनाया और कैफ़े, छोटा सा कैफ़े खोल के अपना थोड़ा सा घर का खर्चा चलाना शुरू कर दिया।
ये चारों भाई आत्मनिर्भर होने का श्रेय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देते हैं। इनका कहना है कि टीवी पर प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर बनने के संदेश से प्रेरित होकर इतने कम समय में उन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। DD News के लिए पालमपुर से संजीव राणा की रिपोर्ट।